Hi friends welcome to my Dvija nipple shield की आदत कैसे छुड़वा सकते हैं? इस पर्टिकुलर चीज का सोल्यूशन जानेंगे आज के वीडियो में। टेन स्टेप्स गाइड है। अगर आप ये टेन स्टेप्स फॉलो कर सके तो nipple shield का आदत बहुत जल्दी छूट सकता है। सबसे पहले जानते हैं nipple shield एग्जैक्टली कौन लोग यूज करते हैं। See as simple as initial days में अगर बच्चा लैच नहीं कर पाता है तो फिर nipple shield सजेस्ट किया जाता है। अगर निपल का साइज छोटा है तो फिर nipple shield सजेस्ट किया जाता है। अगर किसी वजह से बच्चे को बॉटल का आदत हो गया है और बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग सिखाना है तो nipple shield सजेस्ट किया जा सकता है। एंड लास्टली अगर कोई वुंड है, जख्म है, निपल को कोई इंजुरी हो गया है तो फिर भी nipple shield सजेस्ट किया जा सकता है। इनिशियल डेज में बड़ा अच्छा लगता है कि चलो अच्छा है, बच्चा एटलीस्ट मेरा दूध तो पी रहा है। बट धीरे धीरे जैसे हम लोग आगे जाते हैं, वैसे हमेशा ही nipple shield से पिलाना मदर के लिए भी हेक्टिक हो सकता है और बच्चे के लिए भी कभी कभी वो थोड़ा सा डिटैचमेंट हो सकता है ब्रेस्ट के डायरेक्ट टच के साथ। कई बार I have seen mothers जो फील करते हैं कि श्रेया माइट बी फ्लो उतना नहीं जा रहा है, माइट बी nipple shield के होल से अगर बच्चा डायरेक्टली ब्रेस्ट पे लेगा और उसकी स्प्रिंकल से तो बच्चा जल्दी सेटिस्फाई हो सकता है और कई सारे इक्विवेलेंट चीज़ें। So step by step guide nipple shield की आदत हम लोग कैसे छुड़वाएंगे। Start as early as possible. See जिस दिन आपको लगे कि अभी मुझे nipple shield का आदत छुड़वाना है उसी दिन से शुरू कर दो। सो बेसिकली nipple shield से बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराने से पहले मिनिमम पाँच से दस मिनट आपको डायरेक्ट बच्चे को फीड करवाने के लिए लेना है। So we don't know. So मेरे इतने सारे स्टूडेंट्स हैं जो लोग ऐसे एक महीना करते हैं और सडनली एक पंद्रह दिन या बीस दिन या पच्चीस दिन के बाद बच्चे ने सडनली एक ब्रेस्ट लेना शुरू कर दिया, फिर इसे दूसरा ब्रेस्ट लेना शुरू कर दिया, बट वो बहुत इजीली मैनेज हो जाएगा। बट ऐसा मत सोचो कि नहीं अभी नहीं करते तो कुछ दिनों के बाद करेंगे, अभी नहीं करते कुछ दिनों के बाद। स्टार्ट ए एस ए पी। सेकेंड, जब भी आपको ये आदत छुड़वाना है तभी आपका बच्चा हैप्पीली हंग्री होना चाहिए, मतलब बच्चा पीसफुल चाहिए, खुश चाहिए और भूखा चाहिए। अगर आप बहुत रोता हुआ बहुत भूखे बच्चे को बिना nipple shield के ब्रेस्ट पे लोगे, जिस बच्चे को nipple shield का आदत है, तो फिर बच्चा और भी ज़्यादा क्रैंकी होगा। बिकॉज बच्चा जब भी क्रैंकी मूड में है तभी बच्चे को ऐसा होता है कि मुझे मेरी हमेशा जो पता है वही चीज़ मिले, and that's what child prefers and that's what बच्चा प्रीफर करता है। तो फिर बच्चा अगर पीसफुल है, हैप्पी है और भूखा है, आपको पता है, तभी ट्राई करो। तीसरा चीज़, बच्चा जब भी सोने पे आ रहा है, सो nipple shield बहुत सारे मदर्स बोलते हैं कि श्रेया उसको पता चल जाता है कि nipple shield नहीं लगाया हुआ है और मैंने डायरेक्ट ब्रेस्ट पे लिया हुआ है। तो बहुत सिंपल चीज़ कि जब भी बच्चा थोड़ा सा नींद पे आ रहा है, मतलब जिस नींद उसको लग रही है, तभी अगर आप लोग बच्चे को डायरेक्ट ब्रेस्ट पे लेना कोशिश करोगे, समथिंग लाइक ड्रीम फीडिंग, तो वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है।
चौथा चीज़, ट्राई करो कि बच्चे को आप nipple shield से पिलाने के बाद से आपका बच्चा ब्रेस्ट फ़ीड करता है पंद्रह मिनट से लेके बीस मिनट के बीच में, तो 10 से 15 मिनट फ़ीड करने के बाद बच्चे का आधे से ज़्यादा पेट भरने के बाद फिर बच्चे को विदाउट nipple shield try करो। तो ये कई बार आपको बिग टाइम हेल्प करेगा because बच्चा जब भी कंटेंटेड है तभी वो लाइक अ पैसिफायर भी आपके ब्रेस्ट पे सक कर सकता है। पॉइंट नंबर फाइव, ब्रेस्ट को आप लोग कैसे पकड़ते हो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके ब्रेस्ट का जो होल्ड है वो कैची फोल्ड में या वर्टिकल पिंच या सी शेप में ऐसे ब्रेस्ट की पोजीशन होल्ड करो कि जो निपल और ब्राउन एरिया का शेप है वो एटलीस्ट थोड़ा सा पिंच फॉर्मेट में रहे, लिटिल क्लोज टू जैसा एक nipple shield का फील आता है बच्चे को, एटलीस्ट ग्रिप अगर वैसा बच्चे को मिल सके तो nipple shield का आदत छुड़ाने में हेल्प हो सकता है। सातवां पॉइंट, आप लोग को सही लैच कैसे करवाते हैं ये पता होना चाहिए। अगर आपको बच्चे को सही वे में ब्रेस्ट फीडिंग करवाना है तो तीन चीज़ें उसमें बहुत डोमिनेटिंग होती है। माँ को कैसे बैठना है, बच्चे का पोजीशन कैसे होना चाहिए और बच्चे का ब्रेस्ट के साथ अटैचमेंट कैसे होना चाहिए। आप अगर इन तीन डोमिनेटिंग चीज़ों का ख्याल रखोगे, उसके बारे में सीख के लो। अगर आपको मुझसे सीखना है तो get in touch with us, but आपको ये सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ब्रेस्ट फीडिंग के लिए सही लैच कैसे करवाते हैं। तो वो आप जब भी बच्चे को लोगे तो आप बहुत कॉन्फिडेंटली बच्चे को ले पाओगे।
Point number eight.
आपको ब्रेस्ट फीडिंग के डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, because ये ऐसा नहीं है कि बच्चा इसी पोजीशन में लैच करेगा। कई बार जब भी आप लोग बच्चे के साथ कोई नया चीज़ ट्राई करते हो, यूजुअली हम लोग बोलते हैं कि तभी आप अगर तीन चार डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस अगर ट्राई करोगे तो वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और वो बच्चे को भी सही तरह से लैच करवाने में हेल्प कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर नाइन, आप लोगों को याद रखना है कि आपका डाइट बहुत हेल्दी रहे और आप आपके मिल्क फ्लो के ऊपर काम करते रहो। सी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका मिल्क फ्लो तो कम ही है, आप nipple shield पे ऐसे ही बच्चे को ले रहे थे और फिर बच्चे को टॉप अप दूध दे रहे थे। चलो ये सब करके हम लोग बच्चे को ब्रेस्ट पे लेके भी आ गए, बट अगर ब्रेस्ट पे फ्लो ही नहीं है तो बच्चा कंटेंटेड होके पिएगा कैसे? तो प्लीज़ आप लोग right diet, right hydration, right techniques को यूज़ करके अपना मिल्क फ्लो मेंटेन और रादर इंक्रीज करने की कोशिश करते रहो। Last point number ten, be patient. बहुत घाई करके बस अभी आज तो होना ही चाहिए, बस अभी पंद्रह दिन हो गए मैं कोशिश कर रही हूँ, नहीं। शायद से ऐसे भी हो सकता है कि पंद्रह बीस दिन बाद पहले एक ब्रेस्ट का आदत छूटेगा, फिर पंद्रह बीस दिन बाद दूसरे ब्रेस्ट का आदत छूटेगा, बट वो छूट जाएगा। nipple shield ये कोई ट्रीटमेंट नहीं है। Nipple shield is a aid. Aid मतलब ऐसा चीज़ जो आपके हेल्प के लिए आता है, आप लोग कुछ दिन के लिए उसको यूज़ करते हो, फिर कुछ दिनों के बाद उसका यूज़ बंद कर देते हो। मुझे किसी ने पूछा था अगर मैं लाइफ टाइम nipple shield से पिलाऊँ तो क्या कोई प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं। स्टरीलाइजेशन, उसका क्लीनिंग, प्रॉपर होल वाला nipple shield, जैसे एक होल वाला nipple shield तीन चार महीने के बच्चे को नहीं चलेगा।
एंड लास्टली, क्या आपका बच्चा nipple shield से दूध पी रहा है और एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग पे है? तो फिर आप लोग सोच सकते हो कि मुझे ट्रायल एरर नहीं करना है, या तो फिर मैं पाँच मिनट ट्रायल एरर करूँगी, कुछ दिनों के लिए हो गया तो ठीक, otherwise I am going ahead with nipple shield. एक और मिथ है nipple shield को लेके, अगर मेरा बच्चा nipple shield से दूध पीता है तो क्या वो ज़्यादा कॉलिकी होता है? The answer is no. आपका बच्चा किसी भी वे में दूध पिए तो भी बच्चे को कॉलिक होता ही है। उसके बहुत वेरिएंट रीजंस है, डाइजेस्टिव सिस्टम अभी तक डेवलप नहीं है तो उसमें nipple shield का कोई रोल नहीं है। So all of you mamas, nipple shield आपके हेल्प के लिए खड़ा रहा था, बट एक बार आपका सेट हो जाए मिल्क फ्लो और बच्चे का लैचिंग, प्लीज़ धीरे धीरे कोशिश करके बच्चे का nipple shield का आदत छुड़वा दो। You will be more peaceful और बहुत अच्छे से आगे जा पाओगे। Thank you so much all of you, have a great time. अगर आप में से किसी को मुझसे ट्रेन होना है तो get in touch with us on W W W dot My Dvija dot com. Have a great time and bye.